Hello and welcome everyone, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे दो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। पहला यहाँ पे हो गया आपका सिटिंग अरेंजमेंट और दूसरा हो गया यहाँ पे आपका पजल। अगर इन दो टॉपिक्स की हम बात करें तो जैसा कि मैथमेटिक्स की अगर हम बात करते हैं तो कहीं ना कहीं डाटा इंटरप्रिटेशन और इसी प्रकार अगर हम रीजनिंग की बात करें तो सिटिंग अरेंजमेंट का बच्चों को काफ़ी इंतजार रहता है कि सर सिटिंग अरेंजमेंट कब पढ़ाएंगे, स्पेशली जब हम बात कर रहे होते हैं बैंकिंग और इंश्योरेंस के एग्जाम की। लेकिन जैसा कि हम लोग यहाँ पे एसएससी और अगर हम बात करें सी, सीजीएल या फिर सीएचएसएल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको बैंकिंग और इंश्योरेंस के एग्जाम की तुलना में सिटिंग अरेंजमेंट का वेटेज कम देखने को मिलेगा। न सिर्फ वेटेज कम देखने को मिलेगा, साथ ही साथ अगर हम बात करें लेवल ऑफ क्वेश्चंस की तो यहाँ पे आपको लेवल ऑफ क्वेश्चंस भी काफ़ी आसान देखने को मिलते हैं comparison to banking and insurance exam. ना सिर्फ एसएससी की अगर हम बात करें स्टेट लेवल एग्जाम्स की या हम रेलवेज के एग्जाम की बात कर लेते हैं, या अगर हम बात करें सीसैट, जैसे कि आपका अगर हम बात करें यूपीएससी हो गया या फिर स्टेट पीएससी के एग्जाम में जो सीसैट में आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, तो इनका भी लेवल बैंकिंग और इंश्योरेंस के एग्जाम की तुलना में आपको आसान ही देखने को मिलता है। तो अगर हम बात करें आज के सेशन की तो आज हम इन दोनों ही टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे, यानी कि हम बात करेंगे यहाँ पर इनसे रिलेटेड बेसिक कॉन्सेप्ट्स की और क्वेश्चंस को बनाने के लिए हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए। फिर आप किसी भी एग्जाम में अपीयर होते हैं एक्सेप्ट बैंकिंग एंड इंश्योरेंस, क्योंकि मैंने कहा लेवल का आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो अगर आपने अप्रोच और कॉन्सेप्ट सीख लिया तो वहां पे भी आप क्वेश्चंस को आसानी से बना पाएंगे, बशर्ते आपको आवश्यकता होगी थोड़े से नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस की। क्लियर? तो अगर हम बात करें यहाँ पे आज के सेशन की तो आज हम लोग इनसे जुड़े हुए बेसिक कॉन्सेप्ट्स और अप्रोच हमारा क्या होना चाहिए इसके बारे में हम लोग बेसिकली चर्चा करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। सेशन की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं सिटिंग अरेंजमेंट की। तो अगर हम सिटिंग अरेंजमेंट की बात करें तो सिटिंग अरेंजमेंट से जुड़े हुए कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को हम लोग यहाँ पे समझ लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं टाइप्स ऑफ क्वेश्चन, यानी कि सिटिंग अरेंजमेंट में आपको कितने प्रकार के प्रश्न देखने को मिलते हैं। तो बेसिकली अगर हम बात करें आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो यहाँ पे आपको तीन प्रकार के प्रश्न देखने को मिलते हैं। पहला हो जाता है आपका सर्कुलर अरेंजमेंट, जहां पे आपको एक गोलाकार मेज या कई बार आपको खाने की टेबल के आसपास या कई लोग बैठ के जैसे बोल देगा कि ताश खेल रहे हैं, कैरम खेल रहे हैं, इस प्रकार के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। तो सर्कुलर अरेंजमेंट में बेसिकली जो क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं वो दो प्रकार से पूछे जाते हैं। एक, जब बंदे क्या कर रहे होते हैं, केंद्र की ओर देख रहे होते हैं लाइक this, और दूसरा आपको देखने को मिलता है जब बंदे क्या कर रहे होते हैं, केंद्र के विपरीत दिशा की ओर देख रहे होते हैं इस प्रकार से। क्लियर? तो यहाँ पे अगर हम बात करें सर्कुलर अरेंजमेंट की तो आपको इन दो प्रकार के प्रश्न देखने को मिलेंगे बेसिकली आपके एग्जाम में। तो क्या इसके अलावा भी सर्कुलर अरेंजमेंट पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिलते हैं? तो जी हाँ मिलते हैं, बिल्कुल मिलते हैं। अगर हम बात करें बैंकिंग के एग्जाम की तो some are facing towards the centre, some are facing opposite towards the centre, या कई बार फिक्स भी कर देता है कि आठ बंदे हैं, तो चार केंद्र की ओर देख रहे हैं और चार केंद्र के विपरीत देख रहे हैं। स्क्वायर टेबल पर बैठे हुए कॉर्नर वाले बंदे आपके सेंटर पे देख रहे हैं और मिड में जो लाइन के मिड में बैठे हैं वो आपके अपोजिट टुवर्ड्स द सेंटर देख रहे हैं, इस प्रकार के क्वेश्चन। और कई बार आपको नंबर ऑफ पर्सन मेंशन नहीं किया गया, गया होता है, यानी कि बंदे तो फिक्स होते हैं, सर्टेन नंबर ही होता है, लेकिन वो आपको फिक्स नहीं किया गया होता। कुछ बंदे आपके यहाँ पे सर्कुलर अरेंजमेंट में बैठे हुए होते हैं जिसको आपको फाइंड आउट करना होता है कि नंबर ऑफ पर्सन कितने हैं। तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलते हैं। क्लियर। लेकिन हमें यहाँ पे जो पढ़ना है, हमें केवल पढ़ना है समार। यहाँ पे एक हो जाएगा आपका जब बंदे क्या कर रहे होंगे, फेसिंग टुवर्ड्स द सेंटर होंगे, केंद्र की ओर देख रहे होंगे। और दूसरा अगर हम बात करें यहाँ पे जब केंद्र के विपरीत देख रहे होंगे। क्लियर। इन दो प्रकार के प्रश्नों को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। दूसरा अगर हम बात करें यहाँ पे लीनियर अरेंजमेंट, जब बंदे क्या होते हैं, एक पंक्ति में बैठे होते हैं, तो यहाँ पे बेसिकली आपको दो प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। जब क्या कर रहे होंगे बंदे नॉर्थ की ओर देख रहे होंगे और जब क्या कर रहे होंगे साउथ की ओर देख रहे होंगे। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको दो अलग अलग रोज पर बेस्ड क्वेश्चन भी देखने को मिलते हैं, लेकिन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट नहीं है। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से केवल फेसिंग नॉर्थ और फेसिंग साउथ वाले ही क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, तो इसका भी बेसिक अप्रोच हम लोग डिस्कस करेंगे। तीसरे प्रकार की अगर हम बात करें तो फ्लोर पर बेस्ड आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, जिसका अरेंजमेंट आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। जब अलग अलग बंदे अलग अलग एक ही इमारत के अलग अलग तल पर रहते हैं इस प्रकार से, या आपका बॉक्सेस का अरेंजमेंट हो गया, इस प्रकार से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे सर्कुलर अरेंजमेंट। सर्कुलर अरेंजमेंट के बेसिक कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हम लोग यहाँ पे एक प्रश्न लेते हैं और प्रश्न में ही हम लोग यहाँ पे इसका बेसिक अप्रोच क्या होना चाहिए क्वेश्चन को हल करने का और इसके पीछे का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उसको भी हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। चलिए प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। अब यहाँ पे क्वेश्चन को हल करने के लिए हमारा बेसिकली जो अप्रोच है वो क्या होना चाहिए, इसके पीछे का जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है, इसको भी हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, यहाँ पे दिया गया है जैसा कि six friends A B C D E and F. तो बेसिकली अगर हम बात करें आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो यहाँ पे सिक्स पर्सन पर बेस्ड ही क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। बहुत रेयर केस में आपको आठ व्यक्तियों पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। अदरवाइज आपको छह बंदों पर बेस्ड क्वेश्चन ही देखने को मिलेगा। तो अगर हम बात करें यहाँ पे सर्कुलर अरेंजमेंट की, तो सबसे पहले हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए क्वेश्चन को बनाने का और इसके पीछे का कॉन्सेप्ट भी हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। तो जब आपको यहाँ पे छह बंदों पर बेस्ड अरेंजमेंट देखने को मिल रहा है तो हम इस प्रकार से क्या करेंगे, छह पोजीशंस को बनाएंगे और एक हम लोग रख लेंगे यहाँ पे पॉसिबल स्ट्रक्चर। क्लियर, यानी कि हम लोग दो स्ट्रक्चर को लेकर के क्वेश्चन को हल करेंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे आपको दिया गया है फेसिंग द सेंटर, यानी कि सभी बंदे कहाँ देख रहे हैं, केंद्र की ओर देख रहे हैं। तो केंद्र की ओर देख रहे हैं तो हमको इस प्रकार से जब तक हमारे पास ठीक ठाक नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस नहीं हो जाती, हमें कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आता, तो हम अपनी सुविधा के हिसाब से इसको इस प्रकार से बना लेंगे। और ये मैं बिल्कुल जीरो से बता रहा हूँ, जो पहली बार क्लास कर रहा है बच्चा उसके लिहाज से भी और जो बच्चे पढ़ चुके हैं उनके लिहाज से भी ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग वेरियस कॉन्सेप्ट्स को सीखने वाले हैं। ठीक है, तो इसको आप ड्रॉ करें ना करें डिपेंड करता है कि आपकी प्रैक्टिस कितनी है और यहाँ पे आप कितना प्रॉपर तरीके से समझ पा रहे हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह कि जब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा किसी बंदे की पोजीशन, जैसे कि यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है A sitting second to the left of C, यानी कि अगर हम बात करें ए कहाँ बैठा है, सी के बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है, तो जब हम फेसिंग टूवर्ड्स द सेंटर में बात करेंगे किसकी, लेफ्ट की, यानी कि बाईं ओर की, तो जो हमारा मूवमेंट होगा वो कैसे होगा, तो वो मूवमेंट होगा हमारा क्लॉकवाइज। और जब हम बात करेंगे राइट की, तो हमारा मूवमेंट कैसा होगा, वो होगा एंटी क्लॉकवाइज। क्लियर। अब इसका मतलब क्या है, इसको भी हम लोग यहाँ पे स्ट्रक्चर में समझने का प्रयास करते हैं। जैसा कि बोला गया है A is sitting second to the left of C, यानी कि ए कहाँ बैठा है, सी के बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है। ए सी के बाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है। तो जब हम बात करेंगे बाईं ओर की, तो सबसे पहले किसके स्थान, किसके रेफरेंस में बात करी जा रही है, सी के रेफरेंस में बात करी जा रही है, यानी कि सबसे पहले हम लेंगे सी को, और सी के रेस्पेक्ट में कहाँ बैठा है, बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है। तो आप देख रहे हैं कि जब यहाँ पे लेफ्ट या फिर बाएं वर्ड का यूज हुआ है और हम बात करें फेसिंग टूवर्ड्स द सेंटर की, यानी कि केंद्र की ओर जब बंदे देख रहे हैं, तो जो मूवमेंट होगा वो हमारा क्लॉकवाइज होगा। ये हो गया पहला स्थान, ये हो गया दूसरा स्थान, यानी कि यहाँ पे कौन आ जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा ए। तो इस प्रकार से हमें क्या करना है, स्ट्रक्चर को ड्रॉ करना है, और एक पॉसिबल डायग्राम हमने लिया था तो वहां पे भी हम इस प्रकार से इसको बना लेंगे। अब बात कर लेते हैं दूसरी इंपॉर्टेंट बात की, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है हु, यहाँ पे देखने को मिल रहा है जो, यानी कि अगर हम बात करें हु या फिर विच या फिर दैट, इस प्रकार से जो भी आपको वर्ड्स दिखाई देंगे वो किसके लिए आएंगे, इसके जस्ट पहले आने वाले एलिमेंट के लिए, या आप बोल सकते हैं सेकंड पर्सन के लिए। इसी प्रकार जब हम बात करेंगे जो, जिसका, जिसकी, इस प्रकार से जो भी आपको वर्ड दिखाई देंगे इसके जस्ट पहले आने वाले एलिमेंट के लिए, या आप बोल सकते हैं सेकंड पर्सन के लिए। और इसी की जगह पे अगर इंग्लिश की हम बात करें, आपको एंड लिखा हुआ दिखाई देगा, या हिंदी में आपको और लिखा हुआ दिखाई देगा, तो ये किसके लिए आ जाएगा, तो ये इसके आने वाले एक व्यक्ति को छोड़ करके जो दूसरा व्यक्ति होगा उसके लिए होगा, यानी कि आप बोल सकते हैं कि फर्स्ट पर्सन के लिए। अगर हम बात करें यहाँ पे एंड लिखा हुआ दिखाई देता है तो वो किसके लिए होता है, वो ए के लिए हो जाता है। क्लियर, यानी कि फर्स्ट पर्सन के लिए। तो इन दोनों ही बातों के ऊपर हम लोगों ने डिस्कशन किया था ब्लड रिलेशन के टॉपिक में। ठीक है, अब बात कर लेते हैं यहाँ पे आगे दी गई इंफॉर्मेशन की। तो ये कुछ बेसिक बातें हो गई। अब अप्रोच की बात कर लेते हैं। तो अप्रोच में हम लोगों ने सबसे पहले क्या देखा कि हमें क्या कर लेना होता है, पोजीशंस बना लेनी होती है।
एक पॉसिबल स्ट्रक्चर बना लेना होता है इस प्रकार से, और उसके बाद हम क्या करते हैं, अरेंज करते हैं। अब दूसरा इंपॉर्टेंट बात आप लोग जान लीजिए कि जो भी यहाँ पे आपके दी गई जानकारी इन स्ट्रक्चर्स पे फिक्स नहीं होगी, यानी कि इन स्ट्रक्चर पे डायरेक्ट आप उसको फिक्स नहीं कर सकते अगर एलिमेंट को, तो उसको हम क्या करेंगे, as an information note down करके लिख लेंगे। जो भी बातें यहाँ पे फिक्स नहीं होगी उसको हम लोग क्या करेंगे, इंफॉर्मेशन के तौर पे नोट करके लिखते हुए चलेंगे, और फाइनली फिर हम उसी इंफॉर्मेशन के आधार पर यहाँ पे एलिमेंट्स को फिल करेंगे। यानी कि इंफॉर्मेशन लिखने का मेन मोटिव क्या है कि हमें दोबारा पैराग्राफ पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े, यानी कि जो भी बातें फिक्स हो गई हो गई, जो नहीं हुई उसको हम लोग क्या करें, as an information note down करके रख लिए, और उसी के आधार पर हम लोग इसमें क्या कर देंगे, फिल कर देंगे डाटा को। दूसरा, इंफॉर्मेशन ऐसे लिखना है कि आपको समझ में आए, अपनी सुविधा अपनी प्रैक्टिस के अनुसार ही आप इंफॉर्मेशन को नोट डाउन करेंगे। मेरा इंफॉर्मेशन नोट करने का तरीका अलग हो सकता है, आपका तरीका अलग हो सकता है, तो आपका जो बेसिक तरीका है जिसको आप फॉलो करते हुए आ रहे हैं आप उसी को यहाँ पे फॉलो करेंगे, ठीक है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन की। तो जैसा कि यहाँ पे बोला गया, A sitting second to the left of C, A C के बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है, जो हु हु किसके लिए है, सी के लिए। Who is an immediate neighbour of B, जो कि क्या है, बी का एक पड़ोसी है। तो बी के लिए यहाँ पे दो संभावित स्थान हो सकते हैं, एक तो हो गया यहाँ पे और दूसरा हो गया यहाँ पे, यानी कि बी के लिए यहाँ पे दो पॉसिबल पोजीशंस हो सकती हैं। तो दोनों पॉसिबल पोजीशन को हम लोग यहाँ पे बना लेते हैं और स्ट्रक्चर पॉसिबल बनाने का मेन मोटिव यही होता है, ठीक है। आगे की इंफॉर्मेशन की अगर हम बात करें तो बोला है E is sitting between B and F. E जो है वो बी और एफ के मध्य में बैठा है। तो अगर आप ध्यान दें तो ई की अगर हम बात करें तो ई के लिए यहाँ पे पोजीशन खाली नहीं है। अगर यहाँ पे हम एफ को फिल करेंगे तो ई यहाँ नहीं बैठ पाएगा, एफ को यहाँ फिल करेंगे तो ई यहाँ नहीं बैठ पाएगा, यानी कि स्ट्रक्चर हो गया हमारा कैंसिल। इस वाले स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम फिल कर सकते हैं किसको, एफ को, और यहाँ हम फिल कर सकते हैं किसको, ई को। यानी कि आप देख सकते हैं E sitting between B and F यहाँ पे क्लियरली आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। और जो आपका बचा हुआ एलिमेंट है वो कौन है यहाँ पे आपका, तो वो हो जाएगा आपका डी। डी को हम यहाँ पे फिल कर लेंगे। तो इस प्रकार से आपका स्ट्रक्चर बन करके क्या है, तैयार है। ये हो गई एक बात। अब हम दूसरी बात कर लेते हैं जिसमें आप लोगों को क्या होती है, कठिनाई होती है या कठिनाई देखने को आपको मिलती है। तो दूसरी इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जब हम बात करेंगे facing opposite towards the centre की, जब हम बात करते हैं facing opposite towards the centre की, तो कहीं ना कहीं हमारे लिए थोड़ा सा प्रश्न को हल करना क्या हो जाता है, कठिन हो जाता है। लेकिन मैंने कहा फेसिंग टूवर्ड्स द सेंटर करके क्वेश्चन पूछे या facing opposite towards the centre करके पूछे, आप फेसिंग टूवर्ड्स द सेंटर करके ही क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। जिन क्वेश्चन के आंसर में आपको परिवर्तन देखने को मिलेगा उन, उन प्रश्नों को भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो अगर इसी पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन को हम क्या करते हैं यहाँ पे facing opposite towards the centre, यानी कि केंद्र के विपरीत, करके सॉल्व करें तो देखने को यहाँ पे मिलेगा कि हमारा जो पूछे गए प्रश्नों का आंसर है वो सेम आ रहा है, उसमें कोई भी परिवर्तन देखने को नहीं मिल रहा है। यानी कि फेसिंग टूवर्ड्स द सेंटर करके हमने क्वेश्चन को बना लिया। अब यहाँ पे आपसे कोई भी प्रश्न पूछे आप उस प्रश्न का आंसर आसानी से दे सकते हैं इस ड्रॉ किए गए डायग्राम के अकॉर्डिंग, ठीक है। अब अगर इसी को हम facing opposite towards the centre के साथ में तुलना करें तो, तो इसी दी गई जानकारी को हम केंद्र के विपरीत मुख किए हुए छह व्यक्तियों के अरेंजमेंट पे अप्लाई करके देखेंगे। तो जैसा कि यहाँ पे आपको बोला गया है, चलिए इसको हम मान लेते हैं facing opposite towards the centre. तो यहाँ पे अगर हम बात करें दी गई जानकारी की तो बोला है A is sitting second to the left of C. तो ध्यान दीजिए जब हम बात करेंगे केंद्र के विपरीत की तो यही आपकी इंफॉर्मेशन क्या हो जाएगी, रिवर्स हो जाएगी। कैसे? जब हम बात करेंगे लेफ्ट की तो ये हो जाएगा आपका एंटी क्लॉकवाइज, यानी कि घड़ी के दिशा के विपरीत या फिर वामावर्त दिशा। और अगर हम बात करेंगे राइट की तो हो जाएगा ये क्लॉकवाइज, यानी कि घड़ी की दिशा में या फिर दक्षिणावर्त दिशा में, ठीक है। तो जब बोला जा रहा है ए सी के बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है तो ये हो जाएगा सी और एक दो ये हो जाएगा आपका ए। फिर यहाँ पे बोला गया था B is an immediate neighbour of C, यानी कि बी क्या है, सी के तत्काल पड़ोसियों में से एक है। तो हमें पता है हम बी को यहाँ फिल नहीं करेंगे क्योंकि आगे की इंफॉर्मेशन हमें पता है, हमने क्वेश्चन को ऑलरेडी सॉल्व कर रखा है। तो बी को हम बना लेंगे यहाँ पे। और फिर आपको बोला गया था ई कहाँ बैठा है, बी और एफ के मध्य बैठा है, तो ये हो जाएगा आपका एफ, ये हो जाएगा आपका ई, और जो बचा हुआ व्यक्ति है वो हो जाएगा डी। तो जब आप केंद्र के विपरीत दिशा में जब व्यक्ति देख रहे हैं सेम इंफॉर्मेशन को आप अगर इस प्रकार से सॉल्व करते हैं। अब बात करेंगे हम लोग पूछे जाने वाले प्रश्नों की। यहाँ पे मैं जो भी आपसे प्रश्न पूछूंगा आप दोनों स्ट्रक्चर में तुलना करके देखेंगे और आपको दोनों ही प्रश्नों का आंसर यहाँ पे सेम देखने को मिलेगा। जैसे कि हमने कहा what is the position of A with respect to F, A का स्थान ए के सापेक्ष क्या है, यानी कि अगर हम ए के स्थान की बात करें तो आप देख सकते हैं इमीडिएट राइट यहाँ भी देखने को मिल रहा है, यानी कि तत्काल दाईं ओर, और यहाँ भी आपको देखने को मिल रहा है तत्काल दाईं ओर, यानी कि A sitting immediate right of F. Clear. अगर हम बात करें position of D with respect to B, B के सापेक्ष डी की स्थिति की अगर हम बात करें तो यहाँ देख सकते हैं सेकंड टू द लेफ्ट, अगर यहाँ पे हम बात करें तो देख सकते हैं सेकंड टू द लेफ्ट, यानी कि डी की पोजीशन क्या है, बी के बाएं से दूसरे स्थान पर है, ठीक है। अगर हम बात करें यहाँ पे who is sitting between E and A, E और ए के बीच में कौन बैठा है, तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा एफ, ई और ए के बीच में यहाँ पे भी आपको दिखाई देगा एफ। अगर आप ऐसे देखेंगे तो यहाँ पे ई और ए के बीच में आपको बी, सी और डी दिखाई देंगे, और यहाँ पे भी देखेंगे तो आपको बी, सी और डी दिखाई देंगे, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक बातें हो गई जिन प्रश्नों का उत्तर आपको समान देखने को मिलेगा, चाहे केंद्र की दिशा में देख रहे हो या फिर केंद्र के विपरीत दिशा में देख रहे हो मेंबर्स। क्लियर। अब जिन प्रश्नों का उत्तर आपको अलग होता हुआ दिखाई देगा उन प्रश्नों की भी हम चर्चा कर लेते हैं, यानी कि इन केस आपको एग्जाम में केंद्र के विपरीत दिशा में करके जानकारी दी गई हो और आप उसको केंद्र की दिशा में करके बना रहे हैं, तो किन प्रश्नों में आपको ध्यान देना है, इसकी हम बात कर लेते हैं। जैसे कि अगर हम प्रश्न की बात करें, प्रश्न में आपसे बोला जाएगा if all the persons are arranged in alphabetical order, यदि आप इस प्रश्न को नोट भी करके लिख सकते हैं, if all the persons are arranged in alphabetical order starting from A, यदि सभी व्यक्तियों को वर्णानुक्रम में व्यवस्थित किया जाए ए से शुरुआत करके, ठीक है, यदि सभी व्यक्तियों को क्या किया जाए, वर्णानुक्रम में व्यवस्थित किया जाए, if all the persons are arranged in alphabetical order starting from A, then position of how many persons will remain same, तो कितने व्यक्तियों का स्थान समान रहेगा या फिर अनचेंज्ड, या आप हिंदी में बोल सकते हैं अपरिवर्तित रहेगा। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, अब ये हो गई प्रश्न की बात। अब इस प्रश्न में क्या क्या एड ऑन करके आपको दिया जाना चाहिए। पहला, इंक्लूडिंग ए और एक्सेप्ट ए, यानी कि ए को लिया जाना है या फिर ए को छोड़ना है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि क्लॉकवाइज जाना है या फिर एंटी क्लॉकवाइज जाना है, ठीक है। तो ये कुछ जानकारी जो प्रश्न के साथ आपको दी गई होनी चाहिए, अदरवाइज आपके आंसर यहाँ पे वेरी करेंगे। तो अगर हम बात करें यहाँ पे, जब हमने कहा सभी व्यक्तियों को हम क्या करते हैं, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करते हैं, तो चलिए अरेंज करके देखते हैं। तो अगर हम ए से स्टार्ट करें तो ये हो जाएगा आपका ए, क्लॉकवाइज चल रहे हैं, ठीक है। ये हो जाएगा आपका बी, ये हो जाएगा आपका सी, ये हो जाएगा आपका डी, ये हो जाएगा आपका ई, ये हो जाएगा आपका एफ। यहाँ पे भी अगर हम क्लॉकवाइज की बात करें तो ये हो जाएगा आपका ए, ये हो जाएगा बी, ये हो जाएगा सी, ये हो जाएगा डी, ये हो जाएगा ई, ये हो जाएगा एफ। तो आप देख सकते हैं कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे आपको अलग होता हुआ दिखाई देगा। यानी कि अगर हम ए को इंक्लूड करके यहाँ पे नंबर ऑफ मेंबर्स को गिनते हैं तो एक तो आपको ए का स्थान अपरिवर्तित दिखाई दे रहा है, सी का स्थान अपरिवर्तित दिखाई दे रहा है, ई का स्थान अपरिवर्तित दिखाई दे रहा है और एफ का स्थान भी आपको अपरिवर्तित दिखाई दे रहा है। यानी कि यहाँ पे आपके चार ऐसे मेंबर्स हैं या चार ऐसे व्यक्ति हैं जिनका स्थान क्या है, अपरिवर्तित है। जबकि यहाँ पे अगर हम बात करें तो ए के अलावा कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं जिसका स्थान आपको अपरिवर्तित दिखाई दे रहा हो। यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर आपको अलग होता हुआ दिखाई देगा। तो क्या अगर आपने facing opposite towards the centre करके क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और फेसिंग टूवर्ड्स द सेंटर करके आपने क्वेश्चन बना लिया है, तो क्या आप इस प्रश्न का उत्तर नहीं दे पाएंगे? तो आप इस प्रश्न का उत्तर दे पाएंगे और सही सही दे पाएंगे। बस आपको क्या करना है, देखिए क्यों मैंने कहा सही सही दे पाएंगे।
क्योंकि जो जानकारी आपको यहाँ पे पूछी गई है क्लॉकवाइज डायरेक्शन के लिए, वही सेम जानकारी यहाँ पे आपको एंटी क्लॉकवाइज में बनती हुई दिखाई देगी। जैसे कि आप देख सकते हैं A B C D E और एफ। तो यहाँ पे अगर मैं येलो और ग्रीन कलर वाले एलिमेंट्स को कवर करूं तो देखो ए, ए के बाद में आपको देखने को मिल रहा है सी, सी के बाद आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे ई, और यहाँ पे देखने को मिल रहा है आपको एफ। यानी कि चार एलिमेंट ऐसे हैं जिनका स्थान अपरिवर्तित है, जो कि आपको यहाँ पे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाने को मिल रहा था। और यहाँ पे जो जानकारी आपको क्लॉकवाइज में मिल रही है, जब हम एंटी क्लॉकवाइज आएंगे तो वो इसके जैसी आपको देखने को मिलेगी। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ए बी सी डी ई और एफ। यानी कि अगर यहाँ हम एंटी क्लॉकवाइज आते हैं तो ए के अलावा कोई भी ऐसा एलिमेंट नहीं दिखाई देगा, यानी कि येलो और ग्रीन एलिमेंट देख सकते हैं आप, जो कि आपको सेम बनता हुआ दिखाई दे नहीं दिखाई देगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो जानकारी हमें क्लॉकवाइज में मिली थी वही जानकारी यहाँ हमें एंटी क्लॉकवाइज में मिलेगी। तो फर्क कुछ नहीं है, बस अगर हम बात करते हैं जब भी क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट पर बेस्ड क्वेश्चंस की, तो यहाँ पे आपको इसके विपरीत करना होगा। अगर आपने क्या किया है, अपोजिट टूवर्ड्स द सेंटर करके दिया है और आपने उसको फेसिंग टूवर्ड्स द सेंटर करके बना लिया है तो क्लियर। तो ये हो गई बेसिक बातें जो कि आपको सिटिंग अरेंजमेंट पे क्या करना है, एप्लीकेबल करके देख लेना, यानी कि फेसिंग टूवर्ड्स द सेंटर करके दिया जाए, facing opposite towards the centre करके प्रश्न आपसे पूछा जाए, कोई भी यहाँ पे दिक्कत नहीं होने वाली, आप आसानी से बना पाएंगे। किसी एक तरीके को पहले आप क्या करेंगे, फॉलो करेंगे, उस पर जब आपका बेहतर कमांड हो जाएगा तब आप दूसरे वाले तरीके पे क्या करेंगे, प्रैक्टिस करना शुरू करेंगे। ठीक है, बात कर लेते हैं। अब देखो यहाँ पे कई बार आपको एग्जाम में मेंशन ही नहीं किया गया होगा कि बंदे कहाँ देख रहे हैं, फेसिंग टूवर्ड्स द सेंटर देख रहे हैं या facing opposite towards the centre देख रहे हैं। तो उस केस में जो प्रायोरिटी होगी हमारी वो क्या हो जाएगी, फेसिंग टूवर्ड्स द सेंटर के लिए हमारी प्रायोरिटी बनेगी, यानी कि केंद्र की ओर देख रहे हैं हम ऐसा मान करके चलेंगे। और कई बार कॉमन सेंस के आधार पर ये आप फाइंड कर सकते हैं, जैसे कि आपको जानकारी में दिया गया है कि आठ व्यक्ति एक गोलाकार मेज पर आ, मेज के चारों ओर बैठ करके डिनर कर रहे हैं या लंच कर रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है वो क्या करेंगे, टेबल में केंद्र की ओर ही देख करके लंच करेंगे, अपोजिट डायरेक्शन में देख करके लंच नहीं करेंगे। आपको बोला जाएगा कि चार व्यक्ति क्या कर रहे हैं, कैरम खेल रहे हैं, तो कैरम कैसे खेलेंगे भाई, केंद्र की ओर देखेंगे तभी ना खेलेंगे। ताश खेल रहे हैं तो ताश कैसे खेलेंगे, अपोजिट डायरेक्शन से facing opposite toward the centre करके ताश नहीं खेल सकते। तो कॉमन सेंस के आधार पे भी आप यहाँ पे कई बार आपको क्वेश्चन में अगर नहीं दिया गया है तो आप उसको कंसीडर कर सकते हैं, समझ सकते हैं, अंडरस्टैंड कर सकते हैं। और अगर नहीं दिया गया इस प्रकार की इंफॉर्मेशन तो प्रायोरिटी हम क्या करेंगे, केंद्र की ओर देख आ, सभी व्यक्ति देख रहे हैं ऐसा मान करके हम स्ट्रक्चर को बनाएंगे। और इन केस आपसे कुछ भी आ, बीच में ऐसा कोई प्रश्न पूछ लिया जाता है तो मैंने उसके लिए तरीका ही बताया कि आप कैसे यहाँ पे आ, आसानी से क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं, यानी कि क्वेश्चन का जो स्ट्रक्चर बनेगा उस पर कोई भी आपको फर्क देखने को नहीं मिलेगा। बात करते हैं यहाँ पे हम लोग सीधे प्रश्न की और प्रश्नों को हम लोग यहाँ पे हल करेंगे।
अप्रोच सेम होना चाहिए, आप लोग भी हमारे साथ साथ बनाएंगे तो पहले आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप लोग भी हमारे साथ साथ बनाएंगे और उसके बाद यहाँ पे आप स्ट्रक्चर को मैच करा लेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं six persons L M N O P Q, P and Q are sitting around a circular table facing outside the centre. तो हमने कहा चलो फेसिंग आउटसाइड द सेंटर दिया है तो इसको हम आउटसाइड करके ही बना लेते हैं, एक क्वेश्चन की प्रैक्टिस करा देते हैं कि आउटसाइड वाले में कैसे हमें अप्रोच करना है। हालांकि आंसर आपका सेम आएगा। छह बंदे हैं, हमने कहा एक बनाएंगे हम लोग क्या, पॉसिबल डायग्राम। जो डाटा फिक्स होगा उसको फिक्स करेंगे, जो नहीं फिक्स होगा उसको as an information note down करके लिखेंगे। पहली जानकारी आपको दी गई है, ओ एम के दाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है। तो ओ कहाँ बैठा है, एम के दाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है। तो ये हो गया एम, ये हो गया ओ। मैंने कहा था facing opposite towards the centre में दाएं का मतलब क्या होगा, क्लॉकवाइज होगा, और बाएं का मतलब क्या होगा, एंटी क्लॉकवाइज होगा। तो जब तक आपका ठीक ठाक कमांड नहीं हो जाता इन टॉपिक्स पे, तब तक आप इस प्रकार से अपनी सुविधा के लिए इसको बना करके सॉल्व करेंगे। प्रैक्टिस सेशन में मैं ये सब कुछ नहीं कराऊंगा, डायरेक्ट हम लोग क्वेश्चन को हल करेंगे। चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ पे एन एल के विपरीत बैठा है। एन कहाँ बैठा है, एल के विपरीत बैठा है। तो विपरीत के लिए यहाँ पे हमारे पास एक ही कंडीशन है कि यहाँ पे या तो हम एन को मान लें, यहाँ पे एल को मान लें, या फिर यहाँ पे हम एल को मान लें, यहाँ पे हम एन को मान लें। तो पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाने का ये एक बेनिफिट आपको मिलेगा। फिर बोला गया पी जो एन का निकटतम पड़ोसी है, यानी कि पी क्या है, एन का इमीडिएट नेबर है। तो यहाँ पे आपको पोजीशन खाली नहीं दिखाई दे रही, यानी कि ये स्ट्रक्चर हो जाएगा कैंसिल। और यहाँ पे हम बात करें पी की, तो यहाँ पे भी पी के लिए दो पॉसिबल प्लेसेस, यानी कि पी यहाँ भी हो सकता है और पी यहाँ भी हो सकता है। क्लियर, पी की पोजीशन फिक्स नहीं है, दोनों जगह में से कहीं भी हो सकता है। आगे आपको बोला गया क्यू के दाएं से दूसरे स्थान, सॉरी ये तो प्रश्न है, यहाँ पे बोला गया पी जो एन का निकटतम पड़ोसी है क्यू के बाएं दूसरे स्थान पर है। तो अगर आप पी को यहाँ मानते हैं तो क्यू के बाएं दूसरे स्थान पर आपको यहाँ पे क्लियरली पी बनता हुआ दिखाई देगा, यानी कि यहाँ पे फिर हम बना लेंगे किसको, क्यू को। और इस प्रकार आप देख सकते हैं पी कहाँ बैठा है, क्यू के बाएं दूसरे स्थान पर बैठा हुआ आपको दिखाई दे रहा है। यानी कि अगर हम बात करें सही स्ट्रक्चर की, तो सही स्ट्रक्चर आपका यही वाला हो जाएगा। यानी कि अगर हम बात करें अरेंजमेंट की, तो अरेंजमेंट बन करके आपका तैयार है। अब यहाँ पे जो भी प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे आप उस प्रश्न का उत्तर आसानी से दे सकते हैं। प्रश्न जैसे कि आप देख सकते हैं क्यू के दाएं से दूसरे स्थान पर कौन बैठा है, तो क्यू के दाएं से दूसरे स्थान पर क्लियरली देख सकते हैं आपको यहाँ पे एल बैठा हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको वेरीफाई भी करा देता हूं कि अगर इसको हमने केंद्र की ओर करके बनाया होता तो भी आपका आंसर क्या आता, सेम आता। देखिए कैसे, सबसे पहले हम बात करें ओ कहाँ बैठा है, एम के दाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है, तो ये हो जाएगा आपका ओ। दूसरा आपको बोला गया था कि एल और एन क्या है, अपोजिट डायरेक्शंस में बैठे हुए हैं, तो हमें पता है कि यहाँ पे कौन हो जाएगा आपका एन हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा आपका एल। इसके बाद आपको बोला गया था पी क्या है, एन का इमीडिएट नेबर है जो क्यू के लेफ्ट में सेकंड स्थान पे बैठा हुआ है, यानी कि ये हो जाएगा क्यू, ये हो जाएगा पी। अब यहाँ पे अगर हम प्रश्न की बात करें तो एग्जाम में आप इतनी ही तेजी से बना पाने वाले हैं, टेंशन नहीं लेना है। अब हम बात करें पूछे गए प्रश्न की, तो क्यू के दाएं से दूसरे स्थान पर कौन बैठा है, तो क्यू के दाएं से दूसरे स्थान पर यहाँ पे भी आपको एल ही बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये मैंने वेरीफाई भी यहाँ पे आप लोगों को करा दिया। चलिए आ जाते हैं अगले प्रश्न पे, और इस बार एट पर्सन्स पर बेस्ड यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन दिखाई दे रहा है। अप्रोच हमारा सेम होगा, यानी कि हम क्या करेंगे, यहाँ पे दो पॉसिबल स्ट्रक्चर्स बनाएंगे, दी गई जानकारी को हम लोग यहाँ पे नोट डाउन करके लिखेंगे, जो भी बात यहाँ पे फिक्स नहीं होंगी। तो पॉसिबल स्ट्रक्चर की बात करें तो आठ व्यक्ति हैं, तो ये हो गया दो, दो चार, दो छः और दो आठ। इसी प्रकार से यहाँ पे हो जाएगा आपका दो, दो चार, दो छः और दो आठ। बात करें दी गई जानकारी की, तो यहाँ पे आपको दिया गया है, यहाँ से स्टार्ट है, यानी कि यू कहाँ बैठा है, वी के दाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है, यानी कि अगर हम बात करें वी की तो एक दो ये हो जाएगा यू का स्थान, यहाँ पे हम बात करें वी की तो एक और दो ये हो जाएगा यू का स्थान। इसके बाद आपको बोला गया है W और X के बीच दो व्यक्ति बैठे हैं, यानी कि W और X के बीच में दो व्यक्ति बैठे, तो हम यहाँ पे W और X को अभी फिक्स नहीं कर पाएंगे, तो हम क्या करेंगे, इसको as an information note down करके लिख लेंगे, यानी कि W और X के बीच में दो व्यक्ति इस प्रकार से हो सकते हैं और W और X के बीच में दो व्यक्ति इस प्रकार से हो सकते हैं। तो इस बात को आप इस प्रकार से भी नोट डाउन कर सकते हैं और इस प्रकार से भी नोट डाउन कर सकते हैं अपनी सुविधा के अनुसार। ठीक है, तो मैंने कहा ये हमारा और आपका तरीका अलग हो सकता है, जिस पे आपको बेहतर कमांड है आप उस तरीके को फॉलो करेंगे। फिर हम बात करेंगे यहाँ पे Z और Z Y का निकटतम पड़ोसी नहीं है, Z is not an immediate neighbour of Y, तो इस इंफॉर्मेशन को हमने इस प्रकार से नोट डाउन करके लिख लिया। आगे की अगर हम बात करें तो बोला है वाई डब्ल्यू के दाएं से तीसरे स्थान पर बैठा है, यानी कि अगर हम बात करें डब्ल्यू की तो इस बार ये बात फिक्स है एक दो और तीन, यानी कि यहाँ पे फिर y इधर नहीं होगा, ये फिक्स हो गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको डायरेक्शन दे दिया गया है कि y कहाँ बैठा है, W के दाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है। आगे की अगर हम बात करें तो बोला है x T की ओर उन्मुख है, x और T कहाँ देख रहे हैं, एक दूसरे की ओर देख रहे हैं। इट मीन्स ये भी बात फिक्स है कि x और T के बीच में तीन व्यक्ति होंगे।
चाहे आप लेफ्ट से देखो चाहे आप राइट से देखो। यहाँ एक्स है, राइट से देखोगे तो भी यहाँ तीन व्यक्ति मिलेंगे, लेफ्ट से देखोगे तो भी तीन व्यक्ति देखने को मिलेंगे। तो ये बात भी यहाँ पे क्या हो गई, फिक्स हो गई। आगे की इंफॉर्मेशन की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है एस यू के दाएं से तीसरे स्थान पर बैठा है। एस कहाँ बैठा है, यू के दाएं से तीसरे स्थान पर। तो यहाँ पे अब जाकर के हमें इंफॉर्मेशन मिली जिसको हम इसमें क्या कर सकते हैं, फिल कर सकते हैं। तो एक दो तीन, यानी कि यहाँ पे कौन हो जाएगा, एस हो जाएगा। एक दो तीन, यहाँ पे कौन हो जाएगा, एस हो जाएगा। अब अगर हम बची हुई जानकारी की बात करें तो टी और एक्स क्या है, अपोजिट डायरेक्शंस में, यानी कि एक दूसरे की ओर उन्मुख है या एक दूसरे को देख रहे हैं। यानी कि अगर हम बात करें टी और एक्स की, तो टी और एक्स के लिए यहाँ पे केवल और केवल हमारे पास दो संभावित स्थान है, यानी कि यहाँ पे हम या तो टी को बना लें, यहाँ पे एक्स को बना लें, या तो यहाँ पे हम टी को बना लें और यहाँ पे एक्स को बना लें। दो ही हमारे पास संभावित स्थान बचे, किसके लिए, एक्स और टी के लिए। आगे की जानकारी की अगर हम बात करें तो एक्स के रिस्पेक्ट में आपको जानकारी दी गई है, एक्स और डब्ल्यू के बीच में दो व्यक्ति हैं, तो एक और दो को छोड़ेंगे तो यहाँ पे डब्ल्यू के लिए जगह नहीं बच रही है, एक और दो को छोड़ेंगे तो यहाँ पे डब्ल्यू के लिए जगह बच रही है, यानी कि यहाँ पे हम फिल कर लेंगे डब्ल्यू को। इसी प्रकार एक और दो को यहाँ पे हम छोड़ेंगे तो डब्ल्यू के लिए जगह नहीं बच रही, लेकिन एक और दो को छोड़ेंगे यहाँ पे डब्ल्यू की जगह बच रही, तो यहाँ हम फिक्स कर लेंगे डब्ल्यू को। आगे की अगर हम बात करें तो डब्ल्यू के दाईं ओर तीसरे स्थान पर वाई बैठा है, तो एक दो तीन, यानी कि ये हो जाएगा वाई, और एक दो तीन यहाँ पे वाई के लिए जगह नहीं बची, यानी कि ये स्ट्रक्चर हो जाएगा हमारा क्या, कैंसिल। ये स्ट्रक्चर हो गया हमारा कैंसिल, यानी कि ये स्ट्रक्चर हमारा सही बनता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। बचे हुए व्यक्ति की बात करें तो बचा हुआ व्यक्ति हमारा यहाँ पे कौन है, जेड है, जिसके लिए बोला गया था वाई का निकटतम पड़ोसी नहीं है, तो ये बात भी यहाँ पे सही होती हुई दिखाई दे रही है। क्लियर? तो ये बन गया हमारा फाइनल स्ट्रक्चर। तरीका आपने देखा, आठ व्यक्ति करके पूछे, या आपको अगर इंफॉर्मेशन ज्यादा भी दी गई हो, लेंदी है क्वेश्चन, तो भी आप इस अप्रोच को फॉलो करके क्वेश्चन को आसानी से बना सकते हैं। अब बात करेंगे यहाँ पे हम लोग पूछे गए प्रश्नों की। प्रश्न में आपसे पूछा है who is sitting second to the right of S, S के दाईं ओर दूसरे स्थान पर कौन बैठा है, तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं एस के दाईं ओर दूसरे स्थान पर आपको टी देखने को मिल रहा है, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, option number C. Clear? Option number C यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। How many persons are sitting between Z and T, T and when counted from left of Z। जब हम Z के बाईं ओर से गणना शुरू करते हैं तो Z और T के बीच कितने व्यक्ति हैं, तो Z के बाईं ओर की बात करें अगर हम, तो आप देख सकते हैं एक दो तीन चार, चार व्यक्ति आपको बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं, किसके बीच में, Z और T के बीच में। तो यहाँ पे भी आपका जो आंसर बनेगा वो बन जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। क्लियर? बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की।
Which of the following is true regarding Z? Z के रिस्पेक्ट में अगर हम बात करें तो यहाँ पे कौन सी दी गई जानकारी आपकी सही है? तो यहाँ पे पहला आपको दिया गया है X is immediate left of Z। X कहाँ है? Z के इमीडिएट बाईं ओर बैठा है, तो क्लियरली आप देख सकते हैं X कहाँ है, Z के इमीडिएट बाईं ओर है, यानी कि ये बात क्या है, सही है। दूसरी जानकारी की अगर हम बात करें तो बोला है three persons are sitting between Z and T। Z और T की बात करें तो अगर आप इसके टूवर्ड्स राइट आओगे तो दो व्यक्ति दिखाई देंगे और लेफ्ट वाइज काउंट करोगे तो चार व्यक्ति दिखाई देंगे, यानी कि ये जानकारी यहाँ पे गलत होती हुई दिखाई दे रही है। आगे की अगर हम बात करें तो Z faces Y, Z का मुख Y की ओर है, तो ये बात भी यहाँ पे गलत होती हुई दिखाई दे रही है। और नन इज ट्रू, ये बात भी क्या है, गलत है। क्यों? क्योंकि आपका जो ऑप्शन नंबर ए है वहां पे दी गई जानकारी आपकी सही है, तो सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर ए। अब हम लोग बात करेंगे लीनियर अरेंजमेंट की, यानी कि पंक्ति पर बेस्ड आपके अरेंजमेंट की। तो लीनियर अरेंजमेंट की अगर हम बात करें तो जिस प्रकार से आपने देखा सिटिंग अरेंजमेंट में हम लोग क्या करते हैं, पहले व्यक्तियों का स्थान फिक्स करते हैं, तो लीनियर अरेंजमेंट में आपको ये गलती नहीं करनी है। थोड़ी देर के लिए आप इस दी गई जानकारी को चलो यहीं पे समझते हैं। मान लेते हैं, क्यों मैंने कहा कि हमें फिक्स नहीं करना होता है, क्योंकि मान लेते हैं हमने कहा छह व्यक्तियों का एक अरेंजमेंट है और सभी व्यक्ति कहाँ देख रहे हैं, उत्तर की ओर देख रहे हैं। छह व्यक्तियों का एक अरेंजमेंट है, सभी व्यक्ति उत्तर की ओर देख रहे हैं और आपने इस प्रकार से छह स्थान पहले से सुनिश्चित कर लिया। अब यहाँ पे अगर आपको बोला गया पहली जानकारी में A is sitting second to the left of B, यानी कि ए कहाँ बैठा है, बी के बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है। A is sitting second to the left of B, A B के बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है, तो बताइए ए और बी को आप यहाँ पे कहाँ बैठा लेंगे। तो किसी ने कहा कि सर हम इसको यहाँ पे बैठा लेंगे बी को और यहाँ पे बैठा लेंगे ए को, हमने कहा चलो ठीक है। अगली जानकारी आपको दी गई C sitting second to the left of A, तब क्या करोगे, यहाँ पे second to the left of A के लिए स्पेस ही नहीं खाली है। तो ध्यान क्या रखना है कि जब हम बात करेंगे लीनियर अरेंजमेंट की तो जब तक हमें किसी छोर के बारे में जानकारी ना मिल जाए, चाहे वो आपका राइट हैंड हो चाहे वो आपका लेफ्ट हैंड हो, जब तक किसी एक पर्टिकुलर छोर के बारे में आपको जानकारी ना मिल जाए तब तक वहां पे आप पोजीशन को फिक्स नहीं करेंगे। पहला नियम। दूसरे नियम की अगर हम बात करें, फेसिंग टूवर्ड्स नॉर्थ करके पूछा हो, फेसिंग टूवर्ड्स साउथ करके पूछा हो, फेसिंग टूवर्ड्स ईस्ट पूछ ले, फेसिंग टूवर्ड्स वेस्ट पूछ ले, हमें बनाना एक ही तरीके से है, फेसिंग टूवर्ड्स नॉर्थ करके। ठीक है, क्यों मैं कह रहा हूं फेसिंग टूवर्ड्स नॉर्थ करके बनाना है, यहाँ पे प्रश्नों में क्या अंतर आएगा तो इसका भी मैं आपको तरीका बताऊंगा। तो आते हैं सीधे हम लोग यहाँ पे प्रश्न पे। प्रश्न की अगर हम बात करें, six people A B C D E and F are sitting in a row facing north, सभी कहाँ देख रहे हैं, उत्तर की ओर देख रहे हैं। C sitting second to the left of B, C कहाँ बैठा है, बी के बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है, तो ये हो जाएगा बी, ये हो गया एक और ये हो गया दो, यानी कि सी कहाँ बैठा है, बी के बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है। Clear. Only one person is sitting between C and D, C और डी के बीच में केवल एक व्यक्ति बैठा है, तो हम इधर तो नहीं बैठा सकते, इट मीन्स हम इस प्रकार से यहाँ पे ड्रॉ कर लेंगे, सी और डी के बीच में केवल एक व्यक्ति बैठा है।
आगे आपको दिया गया है हु, तो हु किसके लिए आया है? हु आया है यहाँ पे डी के लिए। Who is not at, uh, not sitting at any, any of the ends, यानी कि जो किसी एक छोर पर नहीं बैठा। अब डी किसी छोर पर नहीं बैठा है तो ऑब्वियस सी बात है डी के राइट में बंदे होंगे तो डी के लेफ्ट में भी एटलीस्ट एक बंदा तो होगा ही होगा। बंदे बोले गए थे छह और यहाँ पे छह बंदे आपके कंप्लीट हो चुके हैं, यानी कि अभी आपकी पोजीशन क्या हो चुकी है, फिक्स हो चुकी है। केवल हमें क्या करना है, फिल करना है डाटा को। आगे की अगर हम बात करें तो बोला है A is, uh, not an immediate neighbour of D, A D का पड़ोसी नहीं, तो ए के लिए भी यह स्थान क्या हो गया, फिक्स हो गया। आगे आपको बोला है E sitting at either of the ends, और ई कहाँ बैठा है, किसी एक छोर पर बैठा है, तो ई हो जाएगा यहाँ पे डी के इमीडिएट लेफ्ट में, और जो बचा हुआ व्यक्ति है वो हो जाएगा यहाँ पे आपका एफ। तो अब हम बात करें इस दिए गए अरेंजमेंट पर कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए आप उस क्वेश्चन का आंसर आसानी से कर सकते हैं। अब मैंने कहा अगर मान लेते हैं ये फेसिंग टूवर्ड साउथ करके दिया गया होता तो आपने नॉर्थ करके बना लिया है तो क्या कठिनाई आती? कठिनाई कुछ नहीं आती, आपको क्या करना होता बस कॉपी को आप घुमा लेते, आंसर आपका सेम आएगा। ठीक है, आंसर आपका सेम आएगा। कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जिनके आंसर बदलते हैं, जैसे आपको बोल दिया जाएगा if all the persons are arranged in alphabetical order from the left end. ठीक है, जब सभी व्यक्तियों को क्या किया जाएगा, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज किया जाएगा लेफ्ट हैंड से स्टार्ट करके, तब आपका वहां पे आंसर गड़बड़ होगा। यानी कि अगर आपने साउथ वाले को नॉर्थ करके बना लिया तो वो लेफ्ट हैंड से अरेंज करने को बोल रहा है तो आपको राइट हैंड से करना होगा, बस यही एक चेंज आएगा। बाकी अगर आप कॉपी घुमा करके देखोगे तो ये आपको इस प्रकार से नजर आएगा अरेंजमेंट, यानी कि ये हो जाएगा आपका B A C F D और ई, ये आपको इस प्रकार से अरेंजमेंट दिखाई देता। क्लियर। अब अगर हम मान लीजिए आपसे पूछे who is sitting second to the left of A, A के बाईं ओर दूसरे स्थान पर कौन बैठा है, तो यहाँ पे भी आपको एफ दिखाई देगा और ए के बाईं ओर दूसरे स्थान पे यहाँ पे भी आपको एफ दिखाई देगा। यानी कि अगर हम बात करें how many persons are sitting between A and D, तो यहाँ पे भी आपको ए और डी के बीच में दो व्यक्ति दिखाई देंगे और यहाँ पे भी आपको ए और डी के बीच में दो व्यक्ति दिखाई देंगे। प्रश्नों का उत्तर कहाँ से चेंज होगा, जब आपको एंड्स की बात करी जाएगी, यानी कि लेफ्ट हैंड और राइट हैंड की बात करी जाएगी जब, तो उन प्रश्नों का उत्तर आपका बदलेगा। यानी कि अगर आपने उल्टा स्ट्रक्चर बना लिया है तो लेफ्ट हैंड करके क्वेश्चन पूछा गया तो उस क्वेश्चन का आंसर आप राइट हैंड से निकालेंगे तो आप आसानी से आंसर निकाल पाएंगे। हालांकि आपको इतना करने की जरूरत नहीं, बस आपको केवल कॉपी ही तो घुमाना है। कॉपी घुमाने के बाद आपको ना लेफ्ट हैंड का ध्यान देना है ना राइट हैंड का ध्यान देना है। क्लियर, आसानी से आप बना सकते हैं। फिर चाहे ईस्ट करके बोला जाए चाहे वेस्ट करके बोला जाए, आप किधर भी बोला जाए, नॉर्थ करके बनाइए, उसके बाद कॉपी को घुमा लीजिए उस डायरेक्शन में, आप क्वेश्चन का आंसर आसानी से कर पाएंगे। क्लियर, चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। बोला गया six persons U V W X Y and Z are sitting in a row facing south, Y sitting second to the right of U. इस बार सभी व्यक्ति कहाँ देख रहे हैं, साउथ देख रहे हैं। ठीक है, तो चाहो साउथ से बना लो चाहो नॉर्थ से बना लो। तो बोला जा रहा है यहाँ पे Y is sitting second to the right of U, तो हम इसको नॉर्थ से ही बनाते हैं। Y कहाँ बैठा है, यू के राइट में दूसरे स्थान पर बैठा है। Y is sitting second to the right of U.
Who is sitting at one of the ends, जो कि क्या है, किसी एक छोर पर बैठा है, यानी कि ये जब छोर के बारे में जानकारी मिल गई तो पोजीशन हो गई हमारी फिक्स। जैसे कि बोला है Y sitting second to the right of you, who is sitting at one of the ends, who आया किसके लिए, यू के लिए आया, जो कि किसी एक छोर पर बैठा है, यानी कि अगर हम बात करें इधर तो छोर अब हो नहीं सकता यू, ऑब्वियस सी बात है यू अब लेफ्ट एंड पे ही हो सकता है अभी फिलहाल। तो यहाँ पे व्यक्ति हमारे पास थे छः, तो एक दो तीन हो गए, ये हो गया चार, ये हो गया पाँच, ये हो गया छः, पोजीशन हो गई फिक्स। आगे की जानकारी की अगर हम बात करें तो बोला गया है X is sitting fourth to the left of Z, X Z के बाईं ओर चौथे स्थान पर बैठा है। तो यहाँ पे एक्स और जेड के रिस्पेक्ट में अगर हम बात करें तो जेड को अगर हम यहाँ पे बैठाते हैं तो ही ये पॉसिबिलिटी कि एक्स उसके फोर्थ टू द लेफ्ट में आ जाए, यानी कि ये बात भी यहाँ पे फिक्स होती हुई दिखाई दे रही है। तो इसको भी हमें एज एन इंफॉर्मेशन नोट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, हम डायरेक्ट इसको फिक्स कर सकते हैं। V and W are sitting together, Y is to the left of V, Y क्या है, Y second to the left of V, Y जो है वो आपका वी के सेकंड टू द लेफ्ट में है, तो ये हो जाएगा वी, और बोला गया है वी और डब्ल्यू एक साथ बैठे हैं तो ये हो जाएगा डब्ल्यू। अरेंजमेंट आपका बन के तैयार है। बात करें अगर पूछे गए प्रश्न की तो बोला है who is sitting second to the left of W, W के बाईं और दूसरे स्थान पर कौन बैठा है, तो आंसर आ जाएगा एक्स, यानी कि इसमें कोई भी परिवर्तन होने वाला नहीं है। अब आपका दिल नहीं मान रहा है, क्यों? क्योंकि क्वेश्चन में तो बोला गया था facing towards the south direction और आपने बना लिया है नॉर्थ डायरेक्शन में। कुछ नहीं करना है, कॉपी को घुमा लीजिए, कॉपी को घुमाएंगे तो ये अरेंजमेंट आपको ऐसा नजर आएगा, Z V W Y X और यू, ये अरेंजमेंट आपको इस प्रकार से नजर आएगा। क्लियर? इसी प्रश्न का उत्तर आप इससे भी दे सकते हैं, इससे भी दे सकते हैं, कोई परिवर्तन नहीं है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं डब्ल्यू के बाएं से दूसरे स्थान पर कौन बैठा है, तो डब्ल्यू के बाएं से दूसरे स्थान पर एक्स बैठा है, तो भी आंसर आपका एक्स ही आ रहा है। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। Six person N O P Q R and S are sitting in a row facing north, यानी कि इस बार भी छह व्यक्तियों की हम बात कर रहे हैं। O sits third to the left of S, S के बाईं ओर तीसरे स्थान पर कौन बैठा है, ओ बैठा है। And one of them sits at one of the extreme end, और दोनों में से कोई एक क्या है, किसी एक अंतिम छोर पर है, यानी कि इसकी दो पॉसिबिलिटी हो सकती है, ये हो जाएगा ओ, ये हो जाएगा एस। तो हो सकता है कि एस अंतिम छोर पर ना हो और हो सकता है कि ओ अंतिम छोर पर ना हो, एस क्या हो, अंतिम छोर पर हो। तो अगर एस अंतिम छोर पर हुआ तो एक दो तीन चार पाँच और एक और व्यक्ति ले लेंगे छः, और अगर ओ अंतिम छोर पर हुआ तो एक दो तीन चार पाँच, एक और व्यक्ति ले लेंगे छः। दोनों में से एक क्या होगा, अरेंजमेंट हमारा सही होगा और एक क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। आगे दी गई जानकारी की अगर हम बात करें तो बोला गया है P sits second to the right of O। P कहाँ बैठता है, O के दाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठता है, तो O के दाईं ओर दूसरे स्थान पर ये हो जाएगा P और यहाँ पे ये हो जाएगा P।
आगे की जानकारी की अगर हम बात करें तो बोला गया है Q sits third to the right of N. Q क्या करता है, एन के दाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठता है। तो एक ही यहाँ पे केस बच, बचा हुआ है कि अगर हम बात करें यहाँ पे Q की, Q sits third to the right of N, तो एन को यहाँ बैठा लेंगे तो एक दो तीन, यानी कि ये हो जाएगा एन, एक दो तीन, ये हो जाएगा Q। यहाँ पे ये हो जाएगा एन, एक दो तीन, ये हो जाएगा Q। और बचे हुए व्यक्ति की बात करें तो बचा हुआ व्यक्ति हमारे पास एक ही है, वो क्या है, आर। और यहाँ पे भी बचा हुआ व्यक्ति क्या है, एक ही है, वो है आर। अब यहाँ पे दोनों स्ट्रक्चर तो हमारे सही नहीं हो सकते, तो आगे जानकारी हम लोग पढ़ते हैं यहाँ पे। Not more than one person sits between S and R. S और आर के बीच में एक व्यक्ति से अधिक नहीं बैठेगा, यानी कि ये हो गई यहाँ पे कंडीशन कैंसिल और ये हो जाएगा यहाँ पे सही। तो एस और आर की बात करें तो एक व्यक्ति से ज्यादा नहीं बैठेगा। हमें आंसर करना होगा इस वाले स्ट्रक्चर के आधार पर। तो अगर हम बात करें प्रश्न की तो बोला गया how many persons are sitting between N and R. N और आर के बीच में कितने व्यक्ति बैठे हैं, तो आप क्लियरली देख सकते हैं यहाँ पे व्यक्तियों की संख्या कितनी है, तीन। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगले यदि हम प्रश्न की बात करें तो बोला है who is sitting second to the left of Q. Q के बाईं और दूसरे स्थान पर कौन बैठा है, तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है क्लियरली कौन बैठा है, P. Second to the left of Q कौन बैठा है, पी। यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। अगर हम बात करें अगले प्रश्न की तो बोला है position of how many persons will remain unchanged when all the persons are arranged alphabetically from left to right. जब इनको हम क्या करेंगे, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में बाएं से दाईं ओर अरेंज करेंगे तो कितने ऐसे व्यक्ति हैं जिनका स्थान क्या रहेगा, अपरिवर्तित रहेगा। तो अगर हम इनको अल्फाबेट ऑर्डर में ऑर्डर में अरेंज करते हैं तो देखिए ये हो जाएगा आपका N O P Q R S. तो केवल और केवल एक ही ऐसा व्यक्ति है पी जिसका स्थान क्या है, अपरिवर्तित है, बाकी सभी का स्थान यहाँ पे आपको परिवर्तित होता हुआ दिखाई देगा। तो आंसर की अगर हम बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे फ्लोर पर बेस्ड क्वेश्चंस। इस बार मैं हिंदी में डाटा ले लेता हूँ ताकि आप लोगों को शिकायत ना हो कि सर केवल इंग्लिश में ही क्वेश्चन को हल कराते हैं। तो अगर हम बात करें इस बार भी सात व्यक्ति एच आई जे के एल एम और एन सात तलों वाले इमारत में रहते हैं। भूतल की संख्या एक है, पहले तल की संख्या दो है और इसी तरह अंतिम मंजिल की संख्या सात है। तो हमारा अप्रोच सेम होगा, ये हो जाएगा एक, ये हो जाएगा दो, ये हो जाएगा तीन, ये हो जाएगा चार, ये हो जाएगा पाँच, ये हो जाएगा छः और ये हो जाएगा सात। क्लियर? अब एक अरेंजमेंट हम इसके लेफ्ट में बना लेंगे, एक अरेंजमेंट हम इसके राइट में बना लेंगे, यानी कि हमें पॉसिबल स्ट्रक्चर दो ऑलरेडी मिल चुके हैं। चाहो तो आप टेबल बना लो जैसे मैंने बनाया था, चाहे तो आप इस प्रकार से भी बना सकते हैं।
जे पांचवें तल पर रहता है, तो पांचवें तल की अगर हम बात करें तो इधर भी जे बनेगा और इधर भी जे बनेगा। एम उस तल के नीचे एक सम संख्या वाले तल पर रहता है जिसमें जे रहता है, यानी कि अगर हम बात करें एम की तो एम यहाँ पे पांचवें तल के नीचे एक इवन नंबर फ्लोर पे रहेगा, यानी कि यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी बनेगी, या तो एम रहेगा चौथे फ्लोर पे या तो एम रहेगा दूसरे फ्लोर पे। आगे की अगर हम बात करें एम और एन के बीच एक तल का अंतर है, तो एम और एन के बीच एक तल का अंतर है, तो यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी है और यहाँ पे एक पॉसिबिलिटी है, तो हमने कहा जहाँ कम पॉसिबिलिटी होगी उसको हम पहले फॉलो करेंगे। तो एम और एन के बीच में एक तल का अंतर है, तो यहाँ हम बना लेंगे किसको, एन को, और यहाँ पे एज एन इंफॉर्मेशन इसको लिख भी लेंगे। क्लियर, क्योंकि यहाँ पे अभी हमने फिक्स नहीं किया है। मान लेते हैं ये कैंसिल हो गया तो क्या काम आएगा हमारा, इंफॉर्मेशन काम आएगी, दोबारा पैराग्राफ पढ़ने की जरूरत नहीं है। फिर आपको बोला गया है एन के बीच एक तल का अंतर है जो जे के तल के नीचे रहता है। अच्छा, यहाँ पे आगे आपको बोला गया था जो, जो किसके लिए, एन के लिए, तो एन कहाँ रहता है, जे के तल के नीचे रहता है, तो यहाँ पे भी आपका फिक्स हो जाएगा, यानी कि एक को छोड़ देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा आपका एन। क्यों, क्योंकि बोला गया है कि एन कहाँ रहता है, जे के तल के नीचे रहता है, तो यानी इस इंफॉर्मेशन का भी कोई काम यहाँ पे नहीं है। आगे की अगर हम बात करें तो बोला गया है एन और आई के बीच दो तलों का अंतर है, तो एक और दो को छोड़ेंगे तो यहाँ पे आई नहीं आ सकता, इसलिए ये केस हो जाएगा हमारा कैंसिल। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो एक और दो को छोड़ेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा आई, एक और दो को छोड़ेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा आई, यानी कि आई के लिए दो पॉसिबल पोजीशंस बन रही है। बोला है लेकिन आगे जो सबसे ऊपरी तल पर नहीं रहता है, यानी कि आई सबसे ऊपरी तल पर नहीं रहता है, तो आई को हम लोग बना लेंगे कहाँ पे, फ्लोर नंबर वन पे। आगे की अगर हम बात करें यहाँ पे तो बोला गया है एल के ऊपर रहने वाले व्यक्तियों की संख्या के के नीचे रहने वाले व्यक्तियों की संख्या से एक कम है, यानी कि अगर हम बात करें एल के ऊपर जितने पर्सन हैं, मान लेते हैं एक्स पर्सन है, तो यहाँ पे बोला एल के ऊपर रहने वाले व्यक्तियों की संख्या के के नीचे रहने वाले व्यक्तियों की संख्या से, के के नीचे अगर एक्स रहते हैं तो एल के ऊपर एक्स माइनस वन बंदे आपको देखने को मिलेंगे। क्लियर। तो अगर हम बात करें एल और के को हम कहाँ बैठा सकते हैं, सबसे पहले इसकी हम लोग चर्चा कर लेते हैं। तो अगर हम बात कर रहे हैं, मान लेते हैं हमने बैठाया, आगे आपको बोला एच एक सम संख्या वाले तल पर नहीं रहता है, यानी कि हमारे पास जो तल बचे हैं उनमें सम संख्या विषम संख्या वाले दो तल बचे हैं, एक सातवां बचा है और एक तीसरा बचा है। तो अगर हम इस वाली कंडीशन की बात करें, एल के ऊपर जितने व्यक्ति, एल के ऊपर जो व्यक्तियों की संख्या है वो के के नीचे रहने वाले व्यक्तियों की संख्या से एक कम है। तो अगर हम के को यहाँ मान लेते हैं तो के को यहाँ मान लेंगे तो के के नीचे कितने व्यक्ति हैं, दो व्यक्ति हैं। एल को यहाँ मान लेंगे तो एल के ऊपर कितने व्यक्ति हो जाएंगे, एक व्यक्ति हो जाएंगे। एक कंडीशन।
यानी कि अगर हम एल को यहाँ मानेंगे और के को यहाँ मानेंगे तो के के ऊपर, के के नीचे दो व्यक्ति और एल के ऊपर एक व्यक्ति। लेकिन आगे आपको बोला गया एच सम संख्या वाले तल पर, एच एक सम संख्या वाले तल पर नहीं रहता, तो ठीक है। यानी कि एच की अगर हम बात करें तो एच आपका कहाँ रहेगा, एक विष सम संख्या वाले तल पर नहीं रहता, यानी कि विषम संख्या वाले तल पर रहेगा। यानी कि ये कंडीशन हमारी सेटिस्फाई होती हुई दिखाई दे रही है। यानी कि ये हो जाएगा आपका क्या, एच, और ये हो जाएगा आपका एल, और ये हो जाएगा के। अब इसमें क्या चेंज हो सकता था, अगर यही डाटा आपका क्या हो जाता, एच एक विषम मान लेते, अगर बोला बोला जाता कि एक विषम संख्या वाले तल पर नहीं रहता, अगर एच आपका एक इवन नंबर फ्लोर पे आता तो ये स्ट्रक्चर आपका कुछ इस प्रकार से बनता। देखो कैसे, अगर आपको बोला जाता कि एच एक इवन नंबर फ्लोर पे रहता तो इवन नंबर फ्लोर पे अपने पास जगह ही नहीं होती, तो क्या करते उस केस में हम, उस केस में हम बनाते एल को यहाँ, एल को हम यहाँ बनाते तो एल के ऊपर कितने व्यक्ति, एक दो तीन चार, और के को हम बनाते कहाँ, छह पे, तो के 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 नीचे हो जाते पांच व्यक्ति। लेकिन उस केस में भी आपके पास एच के लिए एक ही पोजीशन बचती, जो कि क्या था कि एच को हमें कहाँ रखना पड़ता, एक विषम संख्या वाले तल पर रखना पड़ता। क्लियर। तो चलिए प्रॉपर हमारा जो फाइनल अरेंजमेंट है वो बन करके तैयार है। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे पोजीशन की, तो बोला है एल के ऊपर जितने व्यक्ति रहते हैं तो एल के ऊपर यहाँ पे व्यक्तियों की संख्या हो गई एक और के के नीचे व्यक्तियों की संख्या हो गई दो। तो एल के ऊपर जो व्यक्ति रहते हैं उनकी संख्या के के नीचे रहने वाले व्यक्तियों से एक कम है, और एच एक सम संख्या वाले तल पर नहीं रहता है तो एच के लिए एक विषम संख्या वाला तल ही यहाँ पे आपको बचा हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि अब बात कर लेते हैं इस पर आधारित प्रश्नों की जो यहाँ पे आपसे पूछे गए हैं। तो बोला है निम्नलिखित में से कौन सबसे ऊपर वाले तल पर रहता है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि एच। फिर आपसे बोला गया है एल और के के मध्य कितने व्यक्ति रहते हैं, तो एल और के के मध्य यहाँ पे दो व्यक्ति आपको दिखाई दे रहे हैं, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। फिर आपसे बोला गया है एच जे से संबंधित है और एन एम से संबंधित है। एच किससे संबंधित है, जे से संबंधित है, यानी कि एच कहाँ रहता है, जे के एक फ्लोर छोड़ करके दूसरे फ्लोर पर। इसी प्रकार अगर हम बात करें एन की, तो एन कहाँ रहता है, एम के एक फ्लोर छोड़ करके दूसरे फ्लोर पर। तो पूछा किसके लिए गया है, के के लिए, तो के कहाँ रहेगा, आई के एक फ्लोर छोड़ करके दूसरे फ्लोर पर, यानी कि आंसर हो जाएगा यहाँ पे आई, ऑप्शन नंबर सी। तो इस प्रकार से भी आपको प्रश्न देखने को मिल सकते हैं, यानी कि आपके एग्जाम से दो लेवल अप करके मैंने यहाँ पे आपको क्वेश्चन सॉल्व करा दिए हैं। आपके एग्जाम में जो भी प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे तो इससे इजी ही मिलेंगे, इससे टफ आपको क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेंगे। क्लियर।
अब हम लोग बात कर लेते हैं पजल पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस की। तो पजल और कुछ नहीं है, बस आपका सिटिंग अरेंजमेंट की तरीके है, यानी कि दिए गए वेरियस डाटा जो डाटा है उसको हम सेम कॉन्सेप्ट और अप्रोच के साथ में फॉलो करते हुए चलेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे भी जानकारी आपके पास दोनों ही लैंग्वेजेस में रहेगी, इंग्लिश में भी रहेगी, हिंदी में भी रहेगी, तो दोनों ही लैंग्वेजेस में आपके पास क्वेश्चन अवेलेबल रहेंगे। मैं आपको पूरा मौका दूंगा कि आप स्क्रीनशॉट ले सकें। तो हम लोग यहाँ पे दी गई जानकारी के आधार पर प्रश्नों को हल करेंगे। तो पहले आप स्क्रीनशॉट लेकर के क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, फिर हमारे साथ में मैच कराएंगे स्ट्रक्चर को। चलिए, तो अगर हम बात करें देयर आर थ्री बॉक्सेस, यानी कि यहाँ पे सबसे पहले दिया गया there are eight boxes of different colours via green, blue, pink, black, orange, yellow, white and red which are kept one above other, जो कि एक दूसरे के ऊपर रखे गए। पहली इंफॉर्मेशन बोला जा रहा है there are three boxes between green and yellow, तो ग्रीन और येलो के बीच में तीन बॉक्सेस हैं which is kept below green. Yellow वाला कहाँ है, ग्रीन के नीचे रखा गया, तो ये हो गया ग्रीन, एक दो तीन, ये हो गया आपका येलो। बॉक्सेस कितने थे, आठ, तो पांच पोजीशन तो अभी यहां तक हमें देखने को मिल रही है। आगे की इंफॉर्मेशन की बात करें तो यहाँ पे आपको बोला गया है two boxes are kept between yellow and orange, yellow और ऑरेंज के बीच में दो है, तो इसके लिए दो पॉसिबिलिटी बनेगी, यानी कि एक बनेगा एक दो तीन, ये हो गया येलो, और येलो के नीचे दो बॉक्स फिर आपको देखने को मिल जाए ऑरेंज, और यहाँ पे येलो के ऊपर दो बॉक्स फिर देखने को मिल जाए ऑरेंज, और इस प्रकार से आप देख सकते हैं येलो और ऑरेंज के बीच में दो बॉक्सेस हैं। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी कि अब इसके ऊपर या नीचे बॉक्सेस आप नहीं रख सकते, लेकिन यहाँ पे अभी आपके पास पॉसिबिलिटी है। फिर बोला जा रहा है three boxes are kept between pink and white box which is kept immediately above orange box. White को ऑरेंज के तत्काल ऊपर रखा गया, यानी कि ये कंडीशन हो गई कैंसिल, यहाँ पे हो जाएगा आपका व्हाइट। व्हाइट और पिंक के बीच में तीन बॉक्स हैं, तो ये हो जाएगा आपका एक दो तीन, एक दो तीन, यानी कि ये हो जाएगा आपका पिंक। आगे की इंफॉर्मेशन की अगर हम बात करें तो बोला है only one box is kept between red and black. Red और ब्लैक के बीच में केवल एक बॉक्स रखा गया है which is not kept immediately above और बिलो येलो बॉक्स, जिसे ना तो पीले बॉक्स के तुरंत ऊपर ना तो पीले बॉक्स के तुरंत नीचे रखा गया है, यानी कि इसको ब्लैक को। तो अगर हम बात करें येलो की तो येलो के नीचे में एक जगह खाली है, ऊपर में भी एक जगह खाली, इन दोनों जगहों पर येलो ब्लैक बॉक्स नहीं आ सकता, तो ब्लैक डेफिनेटली कहाँ जाएगा, ग्रीन के जस्ट नीचे। और ब्लैक और रेड के बीच में एक बॉक्स बोला गया था, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका रेड, और जो बचा हुआ आपका बॉक्स है यानी कि ब्लू कलर का बॉक्स, वो आ जाएगा आपका येलो के नीचे। तो इस प्रकार से ये आपका अरेंजमेंट बन करके तैयार है, यानी कि सबसे टॉप पे कौन आ जाएगा, ग्रीन, फिर आपका आ जाएगा black, pink, red, yellow, blue, white और ऑरेंज। ये आपका एक प्रॉपर अरेंजमेंट बन करके तैयार है। क्लियर? चलिए बात कर लेते हैं इस पर पूछे गए प्रश्नों की।
प्रश्नों की अगर हम बात करें तो बोला गया how many boxes are kept below red box. Red box के नीचे कितने बॉक्स रखे गए हैं? तो अगर हम बात करें यहाँ पे रेड की तो आप क्लियरली देख सकते हैं येलो, ब्लू, व्हाइट और ऑरेंज, चार बॉक्स आपको रेड बॉक्स के नीचे रखे हुए दिखाई दे रहे हैं। तो प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? Option number B. बात कर लेते हैं हम लोग अगले प्रश्न की। Which box is kept exactly between green and pink box? Green और पिंक के एग्जैक्टली बीच में कौन है? तो आपको क्लियरली दिखाई दे रहा कौन है, तो ब्लैक कलर का बॉक्स आपको ग्रीन और पिंक के एग्जैक्टली बीच में दिखाई दे रहा है। तो आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. Which of the following is not true? इनमें से कौन सा सत्य नहीं है? तो बोला गया है पहला blue box is kept above white box. Blue box को व्हाइट के ऊपर रखा गया, तो पहला वाला तो सत्य है। फिर बोला गया orange box is kept at bottom, तो ऑरेंज बॉक्स आपका सबसे नीचे रखा गया है, ये भी बात सत्य है। अच्छा, नॉट ट्रू आपको बताना है, कौन सा वाला यहाँ पे सत्य नहीं है। Which of the following is not true, ठीक है, तो ये दोनों तो सत्य हो गए। फिर आपको बोला गया two boxes are kept between pink and blue, तो पिंक और ब्लू के बीच में दो बॉक्सेस रखे गए, ये बात भी सत्य है। यानी कि आप आंख बंद करके अब लास्ट वाले को आंसर मार्क कर दीजिए। जैसा कि बोला गया है only one box is kept below orange box, orange के नीचे कोई बॉक्स है ही नहीं। क्लियर? चलिए, तो ये हो गई दी गई जानकारी आपके पास हिंदी भाषा में, इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये हो गए प्रश्न। बात कर लेते हैं अगले पजल की। चलो इसको हम लोग हिंदी में सॉल्व कर लेते हैं, हिसाब बराबर। तो यहाँ पे बोला गया आठ व्यक्ति आलिया, बिट्टू, चिंकी, डॉली, ईशा, फिरोज, गीता और हीना ने मार्च, मई, जून और सितंबर में हर महीने दो सेमिनारों के साथ सेमिनार किया। ठीक है, यानी कि महीनों के नाम अगर हम लिखें तो सबसे पहले हो जाएगा क्या आपका मार्च, मार्च के बाद अगर हम बात करें तो मई, मई के बाद अगर हम बात करें तो जून, और इसके बाद हम बात करें तो सितंबर। इसको थोड़ा और स्पेस चाहिए होगा, चलो यहाँ पे लिखते हैं। तो ये हो गया आपका मार्च, मार्च के बाद में मई, मई के बाद में जून और सितंबर। क्लियर? इसके बाद आपको बोला गया है सेमिनार या तो महीने की 12 या 18 तारीख को हुआ, तो यहाँ पे हम लिख लेंगे इसके लिए 12 तारीख और 18 तारीख। इसके लिए भी हम लिख लेंगे 12 तारीख और 18 तारीख। द सेम इसके लिए हो गई 12 तारीख और 18 तारीख, और इसके लिए भी हो गई 12 तारीख और 18 तारीख। तो क्वेश्चन कैसा भी हो, आपको बस क्या करना है, एक प्रॉपर स्ट्रक्चर को बनाना है और एक अप्रोच को फॉलो करना है। जैसा कि मैंने बताया, जो दी गई जानकारी फिक्स हो रही है उसको फिक्स करिए, जो नहीं फिक्स हो रही उसको क्या करिए, as an information note down करके लिख लीजिए। अब यहाँ पे हम लोग पॉसिबल स्ट्रक्चर्स भी बना लेते हैं। चलिए, इस प्रकार से ही आपका एक टेबल बन करके तैयार है। अब बात करते हैं दी गई जानकारी की। तो बोला है बिट्टू का सेमिनार मई में है। बिट्टू का सेमिनार कहाँ है? मई में है। तो बिट्टू या तो 12 मई को सेमिनार करेगा या तो 18 को सेमिनार करेगा। तो ये बी हो गया आपका फिक्स। आगे की अगर हम बात करें तो बोला है आलिया और बिट्टू के बीच एक सेमिनार है, यानी कि आलिया यहाँ पे भी हो सकती है और आलिया यहाँ पे भी हो सकती है, इन द सेम वे यहाँ पे भी पॉसिबिलिटी है। तो हम इसको क्या करेंगे, as an information note down करके लिखेंगे, यानी कि आलिया और बिट्टू के बीच में एक सेमिनार है, आलिया ऊपर भी हो सकती है बिट्टू के और नीचे भी हो सकती है। आगे की अगर हम बात करें, डॉली और चिंकी के एक ही महीने में सेमिनार है, यानी कि डॉली और चिंकी के सेमिनार की अगर हम बात करें तो डी और सी की अगर हम बात करें तो ये ऊपर नीचे भी हो सकते हैं और साथ ही साथ इनके जो सेमिनार है वो क्या है, सेम मंथ में है। इसको भी हमने क्या किया, as an information note down करके लिख लिया। आगे की अगर हम बात करें, गीता का सेमिनार माह के किसी एक तारीख को है। गीता का सेमिनार माह के किसी एक तारीख को है। एक मिनट, यहाँ पे इंग्लिश में देखना पड़ेगा, कुछ यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक है। आ, गीता है सेमिनार ऑन एटीन्थ। चलिए, हिंदी में क्वेश्चन सॉल्व करने का ये भी फायदा हुआ कि यहाँ पे जो आपका टाइपिंग एरर है थोड़ा सा हिंदी में, वो भी यहाँ पे क्लियर हो गया। ठीक है, यानी कि यहाँ पे एक की जगह हो जाएगा अट्ठारह, किसी एक माह की अट्ठारह तारीख को है। ठीक है, इस, इस सेंटेंस को आप लोग थोड़ा सा इंप्रूव कर लेंगे। गीता का सेमिनार किसी एक माह की अट्ठारह तारीख को है, लिख देता हूं मैं यहाँ पे। इस लाइन की अगर मैं बात करूं तो ये हो जाएगा गीता का सेमिनार किसी एक माह की अट्ठारह तारीख को है। क्लियर? उस सेंटेंस की जगह आप ये सेंटेंस लिख लेंगे, ये है आपका को। चलिए, तो गीता का सेमिनार किसी एक माह की अट्ठारह तारीख को है, तो इसको भी हम लोग लिख लेते हैं कि गीता जो है वो किसी मंथ की एटीन्थ को क्या करेगी, सेमिनार अटेंड करेगी। आलिया का सेमिनार इकतीस दिनों वाले महीने में है, यानी कि अगर हम बात करें तो आलिया का थर्टी फर्स्ट वाला महीना हो गया मार्च, थर्टी फर्स्ट वाला महीना हो गया मई, जबकि ये हो गया आपका तीस वाला और ये हो गया आपका तीस वाला। It means Alia का सेमिनार या तो मई में होगा या तो मार्च में होगा। और यहाँ पे बोला है ए और बी के बीच में एक सेमिनार है, ठीक है। तो अगर हम बात करें आलिया के सेमिनार की, तो आलिया का सेमिनार एक छोड़ करके यहाँ पे हो सकता है और नीचे में नहीं हो सकता है, यहाँ पे भी एक छोड़ करके यहाँ पे हो सकता है। देखिए आलिया का सेमिनार बोला गया थर्टी फर्स्ट वाले मंथ में, तो अगर हम बी के नीचे आते हैं एक बंदे को छोड़ करके तो थर्टी वाले महीने शुरू हो जाएंगे। यहाँ पे थर्टी फर्स्ट वाला महीना देखने को नहीं मिल रहा है। It means definitely Alia कहाँ होगी, बी से एक बंदा छोड़ करके दूसरे अगर हम पोजीशन पे जाएंगे तो यहाँ पे हमें आलिया मिलेगी। इन द सेम वे एक पोजीशन छोड़ करके दूसरे पोजीशन पे जाएंगे तो यहाँ पे हमें कौन मिलेगी, आलिया मिलेगी, ठीक है। चलिए आगे की अगर हम बात करें तो बोला है आलिया और ईशा के बीच सेमिनारों की संख्या डॉली और गीता के बीच सेमिनारों की संख्या के समान है, यानी कि आलिया और ईशा की बात करें तो इनके बीच इक्वल नंबर ऑफ सेमिनार है कंपैरिजन टू डॉली और गीता के बीच जितने नंबर ऑफ सेमिनार्स हैं उतने ही आलिया और ईशा के बीच में आपको सेमिनार देखने को मिलेंगे। आगे की अगर हम जानकारी की बात करें तो बोला है गीता से पहले कहीं फिरोज का सेमिनार, यानी गीता से पहले किसका सेमिनार होगा, फिरोज का सेमिनार होगा। अब हम लोग दी गई जानकारी को यहाँ पे क्या करते हैं, फिक्स करते हैं। दी गई जानकारी की अगर हम बात करें तो एक जानकारी यहाँ पे रह गई है, वो ये वाली है। हिना का सेमिनार चिंकी के सेमिनार के ठीक बाद है। हिना का जो सेमिनार है वो चिंकी के सेमिनार के ठीक बाद है। दूसरी चीज चिंकी और अगर हम बात करें यहाँ पे आपका डॉली का जो सेमिनार है वो क्या है, सेम मंथ में है। तो डॉली और चिंकी की बात करें तो सीक्वेंस आपको यही देखने को मिलेगा, यानी कि चिंकी डॉली के ऊपर नहीं होगी। क्यों? क्योंकि हिना का सेमिनार क्या है, चिंकी के ठीक बाद है, यानी कि डॉली, चिंकी और हिना ये तीन आपके कॉन्जिक्यूटिव सीक्वेंस इस प्रकार से दिखाई देंगे। अब अगर हम बात करें डॉली और चिंकी का जो सेमिनार है वो सेम मंथ में है, तो डॉली को यहाँ रखेंगे, चिंकी को यहाँ रखेंगे, तो हिना को हम यहाँ रख सकते हैं। अगर हम डॉली को यहाँ रखते हैं, चिंकी को यहाँ रखते हैं, तो दोनों का सेमिनार अलग अलग महीने में हो जाएगा। It means ये बात फिक्स हो गई कि यहाँ पे कौन हो जाएगा, डॉली जून में आ गई, चिंकी भी कहाँ आ गई, जून मंथ में आ गई, और इस प्रकार हिना का सेमिनार कहाँ है, चिंकी के जस्ट बाद है। तो ये बातें भी यहाँ पे फिक्स होती हुई आपको दिखाई दे रही हैं। इसके बाद अगर हम दी गई जानकारी की बात करें तो बोला गया है आपको ए और ई के बीच उतने ही नंबर ऑफ सेमिनार हैं जितने कि डी और जी के बीच में है। तो ये रहा आपका ए, ये रहा आपका ए।
ई की अगर हम बात करें तो ई को हम कहाँ कहाँ फिल कर सकते हैं। हालांकि लास्ट जो इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है वो क्या दी गई है, गीता से पहले फिरोज का सेमिनार है, तो फिरोज का जो पोजीशन होगा वो गीता से पहले यानी कि ऊपर कहीं पे होगा। अब अगर हम बात करें ई की, तो अगर ई को हम यहाँ पे रखते हैं, मान लेते हैं ई को अगर हम यहाँ पे रखते हैं, इस वाले स्ट्रक्चर को पहले देख लेते हैं। ई को अगर हम यहाँ पे रखते हैं तो दो कॉन्जिक्यूटिव हमारे पास पोजीशंस नहीं बची, किसके लिए, गीता और डॉली के लिए। ई को अगर हम यहाँ पे रखते हैं, बचिए, ई को अगर हम यहाँ रखते हैं तो ए और ई के बीच में कोई सेमिनार नहीं। उसी प्रकार अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम किसको रख सकते हैं, जी को रख सकते हैं, यानी कि गीता और डॉली के बीच में भी कोई सेमिनार नहीं। लेकिन अगर हम बात करें तो बोला गया है यहाँ पे आपको गीता से पहले फिरोज का सेमिनार है, तो गीता से पहले फिरोज के लिए कोई भी यहाँ पे पोजीशन बचता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, यानी कि ये यहाँ पे हो जाएगी कंडीशन कैंसिल। अब हम दूसरी कंडीशन को फॉलो करेंगे। अगर यहाँ पे हम रखते हैं ई को, तो ए और ई के बीच में कितने सेमिनार, दो सेमिनार, तो डी और जी के बीच में भी कितने सेमिनार, दो सेमिनार, और फिरोज जो है वो जी के कहीं ऊपर है, तो बिल्कुल ये आपकी कंडीशन सेटिस्फाई होती हुई आपको दिखाई दे रहा है, यानी कि एक प्रॉपर स्ट्रक्चर और सारी कंडीशन को सेटिस्फाई करता हुआ स्ट्रक्चर आपके सामने बन करके तैयार है। दूसरे में आपको चेक करने की जरूरत नहीं है। दूसरे में अगर आप चेक करने जाते हैं तो यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, पांच बंदों को अगर हम ले लेते हैं किसके किसके बीच, ईशा और यहाँ पे अगर हम बात करें आलिया के बीच, तो यहाँ पे जी और डी के बीच पांच बंदों के लिए पोजीशन ही बचती हुई दिखाई नहीं दे रही है, यानी कि ये वाला हो जाएगा आपका स्ट्रक्चर कैंसिल। क्लियर। और ये हो गया आपका प्रॉपर सीक्वेंस, सेमिनार किस आपके सीक्वेंस में अटेंड किए जा रहे हैं। अब बात करेंगे इस पर पूछे गए प्रश्नों की, तो प्रश्नों के लिए यहाँ पे मैं इस थोड़ा सा स्पेस बना दे रहा हूँ जिससे आपको प्रॉपर विजिबल हो क्वेश्चन। चलिए, तो अप्रोच सेम रहने वाला है। बात कर लेते हैं यहाँ पे प्रश्नों की। ई के बाद कितने व्यक्तियों का सेमिनार है, तो ई के बाद यहाँ पे चार व्यक्तियों का सेमिनार है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 12 मई को किसका सेमिनार है, तो 12 मई को सेमिनार है यहाँ पे बी का, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर। तो ये बात हो गई आपके, अगर हम करें सिटिंग अरेंजमेंट और पजल की, तो इस पर आधारित जो भी आपके प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, तो जो मैंने आपको बेसिक कॉन्सेप्ट्स बताए हैं या मैंने जो आपको तरीका और अप्रोच बताया, इस अप्रोच और तरीके के साथ आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए। आपके पास sufficient number of questions as a practice sheet available है, प्रीवियस ईयर पेपर्स भी आपके पास अवेलेबल है, एज वेल एज अगर हम लोग बात करें तो मैंने आपको बताया कि जो भी आपके पास अवेलेबल रिसोर्सेज है, कहीं एक से आप क्या करेंगे, एक अगर हम बात करें तो टेस्ट परचेज कर लेंगे, जहां से आप लोग क्या करेंगे, मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस करते रहेंगे। क्लियर? डाउट क्लियरिंग के लिए आपके पास टेलीग्राम ग्रुप ऑलरेडी अवेलेबल है, जहां पे आप अपने डाउट्स हमारे साथ में क्लियर कर सकते हैं। तो सारे ही रिसोर्सेज आपके पास हैं। अगर हम बात करें रीजनिंग की, तो रीजनिंग में अब हम लोग सीधे मिलेंगे कहाँ, प्रैक्टिस सेशन के लेक्चर में, जहां पे हम लोग सीधे मॉक पेपर, मॉडल पेपर या हम बात करें आपके प्रीवियस ईयर पेपर्स को डिस्कस कर रहे होंगे। तो ये था पूरा आपका रीजनिंग का सीरीज SSC सीजीएल और CHSL से रिलेटेड, जहां पे आपके ऑलमोस्ट सारे ही टॉपिक्स को कवर अप करा दिया गया है। अब रह गई तो केवल आपके ऊपर सारी चीज़ें कि आप कितने अच्छे से इन टॉपिक्स को कवर अप करते हैं, जहां पे भी डाउट्स हैं उनको किस प्रकार से आप क्लियर करते हैं, सारे ही आपके पास अवेलेबल रिसोर्सेज हैं जहां पे आप हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। अगर, अगर रही बात आपके पास शॉर्ट नोट्स हैं, जिसका मैंने कहा कि आपको कंपाइलेशन रखना है। अब ओवरऑल चीज़ें डिपेंड करती हैं आपके ऊपर कि आप कितना इन चीज़ों को सीरियसली लेते हैं और आप किस प्रकार से अपने एग्जाम की तैयारी करते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो डेली बेसिस पे, रेगुलर बेसिस पे हमारे साथ जुड़ते हैं, आ, हमारे टॉपिक्स को वॉच करते हैं, हमारे साथ साथ पैरेलल वो टॉपिक्स को कवर, कवर अप करते हुए चल रहे हैं। तो उनके लिए ज़्यादा दिक्कत की बात नहीं है। बस आपको टाइमली क्या करना है, टॉपिक्स को रिवाइज करना है। कैसे रिवाइज करोगे तो शॉर्ट नोट्स का कंपाइलेशन आपको रखना है। जो भी आपको प्रैक्टिस शीट दी जा रही है, आपको क्या करना है, वहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है और अपना हंड्रेड परसेंट देना है और पूरी एक प्रॉपर तैयारी के साथ आपको एग्जाम में जाना है। और जैसा कि अगर हम बात करें सीजीएल के एग्जाम की, तो बहुत ज़्यादा आपके पास समय नहीं बचा हुआ है। हालांकि CHSL के लिए आपके पास सफिशिएंट टाइम है। तो आप सभी को एग्जाम के लिए ऑल द वेरी बेस्ट. आप बेहतर तरीके से तैयारी करें और आपको जो भी समस्याएं आती हैं उस समस्या को लेकर के आप हमसे टेलीग्राम पे डिस्कस कर सकते हैं, आप हमारे साथ में जुड़ सकते हैं। तो आज के लिए उतना, इतना ही। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, किसके साथ में, प्रैक्टिस सेशन के साथ में। Thank you.